नमस्कार, कैसे हैं आप? नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री pm बनने का सपना देखने लगे, या यूं कहें लालू प्रसाद यादव ने उन्हें मुंगेरी लाल का सपना दिखाया। लालू राजनीति के मांझे हुए खिलाड़ी हैं तो नीतीश भी कोई कम नहीं है। कम इसलिए नहीं कि नीतीश कुमार अपने 40-42 विधायकों के सहारे bjp के गठजोड़ में भी, जब bjp के पास उनसे दुगने विधायक थे, चीफ मिनिस्टर बने रहे। और ठीक उसी तरह से जब लालू यादव के पास नीतीश से दुगुने विधायक हैं, CM नीतीश बने हुए हैं और अकर के साथ। आखिर मजबूरी क्या है ऐसी लालू प्रसाद यादव की कि वो नीतीश को ढोने को मजबूर हैं? लेकिन नीतीश यूं ही नहीं है, नीतीश पूरे ठसक के साथ हैं। लालू के तमाम सिपह सलारों को नाथे हुए हैं। लालू पुत्र कसमसा रहे हैं मुख्यमंत्री बनने के लिए। इस कसमसाहट के बावजूद बेचैनी लालू गैंग में है। दरअसल पटना में जब विपक्षी गठजोड़ की बैठक हुई, नीतीश की चाह थी कि उन्हें संयोजक बना दिया जाए। अब लालू क्या चाहत रखते थे कि लालू उस बैठक की महफिल लूट गए, लगा ही नहीं कि नीतीश कुमार उसकी अध्यक्षता कर रहे हैं। rahul gandhi पर यह बयान देकर कि शादी कर लो, लालू उस पूरी बैठक को हल्का कर गए और छा गए।
बात तो हम लोग का सलाह माने नहीं, बियाह नहीं किए, आप शादी कर लेना चाहिए था। और अभी भी समय गया बीता नहीं है, शादी करिए और हम लोग बाराती चलें। और <laughs> शादी करिए, बात मानिए। आपके मम्मी, मम्मी हमको बोलते थे, हाँ, हम हाँ, तो एकदम पक्का करना पड़ेगा। मम्मी आपकी बोलती थी कि आप हमारा बात नहीं मानता, शादी करवाइए आप लोग। अच्छा। जी।
माना जाता है कि सोनिया गांधी उस बैठक में लालू और नीतीश के इस धूर्ततापूर्ण हरकतों से नाराज थी और इसीलिए जब बेंगलुरु में बैठक हुई तो इन दोनों का डिब्बा गोल कर दिया गया। उस बैठक के हीरो केजरी बन गए और कूदते हुए केजरी नजर आने लगे। पूरी बैठक का की सर्वे सर्वा congress हो गई। मल्लिकार्जुन खड़गे और सोनिया गांधी ने नीतीश कुमार को डिब्बा गोल कर दिया। तो नीतीश ऐसा प्रेशर बनाए कि जो स्पेशल विमान से गए थे और बैठक के बीच में ही प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ही भाग करके पटना आ गए। और उसके बाद माना जाता है पटना आने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और डिप्टी CM तेजस्वी यादव की कोई ऐसी मुलाकात ही नहीं हुई। लालू नाराज चल रहे हैं कि उस बैठक से क्यों भगा लिया गया। नीतीश को लगा कि उन्हें अपमानित किया गया, उन्हें संयोजक बनना था। दरअसल लालू उन्हें संयोजक बनाने का सपना दिखा करके बिहार से बाहर धकेलना चाहते थे, लेकिन सिर्फ सपना दिखा करके। नीतीश का इतना बड़ा कद हो यह भी लालू कभी नहीं चाहेंगे, लेकिन लालू चाहते हैं कि वो प्रधानमंत्री बनने का सपना देखें और बिहार की गद्दी छोड़ दें। इसमें बिल्कुल सकपकाए हुए हैं। अब मसला यह है कि इन सब चीजों के बावजूद नीतीश की चल कैसे रही है। नीतीश कौन सी ऐसी कमजोर नस दबा रहे हैं जिसके कारण लाचार हैं लालू प्रसाद यादव और उनका पूरा कुनबा। वो उदंडता नहीं हो पा रही है चाह करके भी, और लालू प्रसाद यादव के तमाम सिपह सालार जिन्हें नीतीश कुमार के खिलाफ हुलकाया तो जाता है लेकिन वो कुछ कर नहीं पाते। अब देखिए ना, सुधाकर सिंह, जगदानंद सिंह के पुत्र जगदानंद सिंह बिहार राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष और सबसे कद्दावर राजपूत नेता। सुधाकर सिंह कृषि मंत्री थे, लालू यादव के बहुत नजदीकी थे और वो सुधाकर सिंह अक्सर नीतीश कुमार को घेरे में लेते थे। सुधाकर सिंह से इस्तीफा ले लिया गया, वो कृषि मंत्री से नहीं रहे, लेकिन फिर भी वो नीतीश के खिलाफ लगातार बोलते रहे। न सुधाकर सिंह को पार्टी से निकाला गया, न उन पर कोई कार्रवाई हुई। तो सामने फिर चंद्रशेखर आ गए, या चंद्रशेखर यादव, शिक्षा मंत्री, जिन्होंने रामचरित मानस पर उल जुलूल बयान दिया। अब इस चंद्रशेखर यादव ने अपने अफसरों की बरबोलेपन पर नीतीश के खिलाफ हमला बोला। चंद्रशेखर पर भी ना कोई कार्रवाई हुई और ना ही चंद्रशेखर की ताकत बढ़ी। मामला यहीं तक नहीं हुआ। आलोक मेहता राजस्व मंत्री हैं, ये भी आरजेडी कोटे से हैं। आलोक मेहता ने 480 अधिकारियों का ट्रांसफर किया राजस्व विभाग में। नीतीश कुमार ने उसे रोक करके पलट दिया, भारी बेइज्जती हुई। इसके बावजूद सुधाकर आलोक मेहता चुप्पी लगाए रहे।
अब एक एक करके देखेंगे तो आरजेडी के मतलब लालू के जितने भी रणनीतिकार हैं वो सब नीतीश कुमार के रडार पर हैं। मामला यही नहीं हुआ, लगभग तीन दशक से लालू यादव के सबसे करीब रह रहे सुशील सिंह, सुशील सिंह एमएलसी हैं, लेकिन उन्होंने विधानसभा में नीतीश पर हमला बोल दिया। वो वीडियो विधानसभा के अंदर जो कुछ भी हुआ, वो तस्वीरें आई, रिएक्शन हुआ, तो विधानसभा परिषद के अंदर ही सुशील सिंह को नीतीश कुमार ने बीज मोदी का एजेंट बता दिया और कहा आप bjp में शामिल होने जा रहे हैं। ये बात नीतीश कुमार ने इस आधार पर कही क्योंकि सुशील कुमार अमित शाह से मिलकर आए थे सहकारिता विभाग की एक बैठक में, चूंकि अमित शाह सहकारिता मंत्री हैं, और सुशील सिंह ने यह तस्वीर Facebook पर साझा कर दिया। जवाब में सुशील सिंह ने कहा कि नीतीश नीतीश बाबू अमित शाह देश के सहकारिता मंत्री हैं और उस विभाग से संबंधित काम में भारत के सहकारिता मंत्री से मिलना कोई अपराध नहीं है। मैं आपकी तरफ पलटीबाज नहीं हूं कि कभी इधर पलटी मारता हूं कभी उधर पलटी मारता हूं। ऐसी जलालत सुशील सिंह से हुई, लेकिन सुशील सिंह पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। बस यह कह दिया गया कि आधिकारिक बातचीत सिर्फ नीतीश कुमार करेंगे और लाल, तेजस्वी यादव करेंगे और लालू प्रसाद यादव करेंगे। कहने का मतलब यह कि एक एक करके नीतीश कुमार लालू के रणनीतिकारों पर चोट मार रहे हैं और लालू कुछ नहीं उखाड़ पा रहे हैं। ऐसी कौन सी मजबूरी है? दरअसल नीतीश जानते हैं कि जंगल राज के दौरान उदंडता लालू के रणनीतिकारों की कैसी रही है। इसके बावजूद नीतीश मात्र 40 से 42 विधायकों के बल पे सत्ता पर काबिज हैं और लालू कुछ उखाड़ नहीं पा रहे हैं। दरअसल नीतीश जानते हैं कि उनकी पूंछ कहां दबी हुई है। लालू यादव पांच मामलों में सजायाफ्ता अपराधी हैं और लैंड फॉर जॉब मामले में लालू अपनी पत्नी राबड़ी देवी, अपने बेटे डिप्टी CM तेजस्वी यादव और बड़ी बेटी मीसा भारती के साथ चार्जशीटेड हैं, कभी भी गिरफ्तार किए जा सकते हैं। नीतीश जानते हैं कि आपराधिक मामले में लिप्त लालू कुनबा के लिए सत्ता बहुत जरूरी है और यही कारण है लालू के रणनीतिकारों को लगातार नीतीश जलील करते हैं। नीतीश को लगता है कि लालू यादव के इन रणनीतिकारों से, लालू यादव के इन चाटुकारों से यदि नीतीश समझौता करते रहे तो उनकी बची खुची पूरी साख खत्म हो जाएगी। ऐसे में कसमसाते डिप्टी CM CM बनने के लिए बेचैन हैं और नीतीश उन्हें फुदकने भी नहीं देते। इस वजह से अक्सर बिहार में जो भी अराजकता की स्थिति नब्बे के दशक वाली दिखती है, वो लगता है कि नीतीश कुमार को बदनाम करने के लिए।
नीतीश लालू के साथ रहकर प्रशासन पर कंट्रोल नहीं कर पाते, जिसके लिए वो सुशासन बाबू कहे जाते हैं। हाल में बिहार में जो कुछ भी दिखा, बेगूसराय में युवतियों के साथ बलात्कार का मामला, उसमें तीन चार लोगों की गिरफ्तारी हो गई। इसके साथ साथ bjp पटना की सड़क पर bjp के कार्यकर्ताओं की पिटाई से मौत, सड़कों पर प्रदर्शन कर रहे छात्रों पर, शिक्षकों पर लाठीचार्ज, इन तमाम चीजों से बदनामी तो नीतीश कुमार की होती है। आनंद लालू यादव उठा लेते हैं। कमाल की बात यह है कि सत्ता में गठजोड़ करके साथ मिलकर सरकार चला है लोग एक दूसरे को अपमानित कर रहे हैं और इसमें बिहार क्या पा रहा है, क्या खो रहा है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। बिहार की जनता सब कुछ देख रही है। लालू के पुत्र सत्ता पाने के लिए, चीफ मिनिस्टर बनने के लिए कसमसा रहे हैं और नकेल नीतीश बेहतरीन कस रहे हैं। एक दूसरे के खून खून के प्यासे लालू और नीतीश का कुनबा संग संग चलकर बिहार को कहां ले जा रहा है, बिहारी यह जरूर देख पा रहे होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।